जब दुआएं मांगने की बात आती है तो लोग किन्नरों को सबसे आगे रखते हैं कि इनकी दुआ कभी भी खाली नहीं जाती इनकी दुआ जो होती है वो हमेशा लगती है लेकिन जब बात आती है इनको इज़द देने की तो लोग अपने पैर पीछे कर लेते हैं किन्नर को आज भी हमारे समाज में बहुत ही बुरी नजर से देखा जाता है जिस तरीके से कभी कभी हीन भावना का शिकारी होती हैं उसकी वज़े से बहुत से किनर है वो आज भी रास्त में गाते हुए या फिर आपको इसी काम को करते हुए दिखाई देंगे लेकिन आज ये इस पर टांजेंटर मोडल नाम है इनका खुशी शेक आपने इनकी वीडियो काफी जादा देखी होगी टिक टॉक पर यूच्व पर मोज पर इंस्ट्राग्राम पर ये हर जंगत चाही हुई रहती हैं ये अपने वीडियो में काफी जादा आपको मोटिवेट भी करती हुए नजर आएगी किस तरीके से इन्होंने अपना सफर तै किया है वो भी अपने इस वीडियो में बताती हुई ये नजर आ जाएंगी लेकिन आज की वीडियो में बात करेंगे इनकी लाइफ इस्ट्राइल के बारे में इनकी शादी के बारे में इनकी फैमली के बारे में और किस तरीके से ये सफर तया किया है सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगी खुशी का जनम 11 नॉम्बर 1989 में मुंबई के एक चोटी से परिवार में हुआ था इनका जो परिवार है वो काफी जादा गरीब था ये अपने माता पिता की पहली ओला थी जब ये पैदा हुई तो इनके माबाप को लगा कि शायद लड़का हुआ है लेकिन जब उन्हें पता चला कि ना तो ही लड़की है ना तो ही लड़का है उन्हें बहुत जादा दुख का सामना करना पड़ा लेकिन उन्होंने फिर भी हार नहीं मानों और किसी को ये बात नहीं बताई वो खुश थे कि उन्हीं पहली सन्थान पैदा हो चुकी है उन्होंने सब को बताया कि उनके घर लड़का हुआ है और इनका admission जैसे जैसे ये बड़े होते गए इनका admission एक स्कूल में कराया गया जहाँ पर लोग इनको हसी मजाग का पात्र समस्ते थे इनकी मजाग उड़ाते थे इनकी features की वज़े से इनके रहन से इनकी मज़े से जहाँ पर कुशी को कभी कभी doubt होता था कि क्या मैं सच में एक लड़का हूँ क्योंकि मैं औरों से बहुत जादा अलग हूँ खुशी को वो सारे काम करना पसंद था जो एक लड़की को करना पसंद होता है इसके बारे में इनोंने जब अपनी माँ से पूछा तो माँ ने इनके सवाल को जो हटाल दिया जब ये 5th किलास में थी तो इनको पता चला कि ये किनर है और ये समझ गए कि ये नॉर्मल लड़कों की तरह नहीं है इनके लाइवी स्टाइल में थोड़ा बहुत चेंजिंज आने शुरू हो गए लेकिन वहाँ दूसी तरफ हमने देखा कि लोगों को भी इस बाते पता चलने शुरू हो गई कि ये एक जो किनर है उनको फैमली में रख रहे हैं और उनको पाल रहे हैं इसी वज़े से इनके माबाप को भी काम मिलना बंद हो गया और इनके घर की इस चीची जो है वो बहुत जादा खराब हो गई टैन तक की पढ़ाई करने के बाद में इन्होंने अपनी पढ़ाई जो है छोड़ दी और अपने पापा की मदद करने के लिए इन्होंने रास्ते पर भीक मांगना शुरू कर दिया कभी इन्हें खाने के लिए कुछ मिल जाता था कभी लोग इन्हें काफी जादा बुरी तरीके से बिहेव करते थे कभी इन्हें खाने पीने के लिए सब कुछ मिल जाता था लेकिन एक दिन ऐसा आया जब ये रास्ते में भीक मांग रही थी तो इनकी मुलाबकात सलमा खान से हुई जो पहली लोग अदालत जज हैं उन्होंने इन्हें भी मांगते वे रोते वे रास्ते में देखा ये वह उनके पास में गई और उनसे पूछा कि तुम यहाँ पर क्या करी हूँ वहाँ पर खुशी ने अपनी सारी स्टोरी शलमा को बताई सलमा उन्हें लेकर अपने साथ में आ गई वहाँ पर काफी जादा किनर जो हैं वो रहते थे उनको अपने साथ में लेकर मुंबही आ गई साथ में इनके परिवार को भी लेकर आ गई वहाँ इन्हें खाने पीने को सब मिला रहने को मिला लेकिन सलमा महाँ पर खुशी ने अपना गुरू सलमा को मान लिया और जिस तरीके से सलमा लोगों की मदद करती थी खुशी ने ठान लिया कि मैं भी हार नहीं मानूंगे इसी तरीके से एक दिन मैं ऐसा कुछ करूँगी कि मैं भी लोगों की मदद कर प फिर इन्होंने टिक टोक जब आया तो टिक टोक जोइन किया वहां पर भी ने काफी शुरू में स्ट्रगल करना पड़ा लेकिन अपने डांस के जरीए और नहार ना मानने के कारण इनकी वीडियोस वाइरल होना शुरू हो गई साथ में इन्होंने इन्स्टाग्राम यूट्यूब भी जोइन किया जहां पर टिक टोक है वो बंद हो गया लेकिन इन्स्टाग्राम यूट्यूब और मोज पर इन्हें काफी जादा फेमस ही हो चुकी थी इन्स्टाग्राम पर इनके फोलोवर की संक्या है 1.2 मिलियन यूट देखा दे की तो यह शादी शुदा नहीं है, अभी उनकी शाधी नहीं हुई है लेकिन इनको काफी टाइम आपने देखा होगा कि कपल के ऐज थै अ गपल यह वीडियो बनाति है जिनके साथ यह वीडियो बनाती है उनका नام सोहिल खान है लोग बोलते हैं कि इनके boyfriend है लेकिन खुशी ने इस बात को clear करते हुए का कि ऐसा हमारे बीच में कुछ भी नहीं है और हम सिर्फ दोस्त हैं तो जो शोहिल खान इनके साथ में दिखाई देते हैं वीडियो में वो इनके दोस्त के तरीके से best friend के तरीके से दिखाई देते हैं कि ना तो शादी हुई है और नहीं अभी कभी कपल के किसी भी relationship में है लेकिन हाँ खुशी का ही मानना है कि अगर उनको कोई ऐसा मिलता है जो उनको जैसी हो है इसी तरीके से अपना है तो वो शादी करने के लिए तयार है आपका क्या कहना है खुशी शेक के बारे में और इ